Stop giving the same introduction at every places. हर जगह पर एक ही introduction चिपकाना बंद कर दीजिए, क्योंकि जब आप एक वेडिंग को अटेंड करते हैं तो आपका पहनावा कुछ अलग होता है, जब आप स्कूल कॉलेज जाते हैं तो आपका पहनावा कुछ अलग हो जाता है, वैसे ही जब आप interview को जाते हैं तो आपका पहनावा कुछ अलग होता है। Similarly whenever you gonna introduce yourself at the different settings, अगर आपको अलग अलग सेटिंग पे अपना introduction देना पड़ता है, जैसे कि ऑडिशन में, एंकरिंग में, प्रेजेंटेशंस में, आपके सोशल गैदरिंग में, फैमिली मेंबर्स के सामने, तो आपका introduction भी कुछ अलग हो जाता है। Introduction अलग होने का मतलब ये नहीं कि अपना नाम ही बदल दो, एक जगह चिंकी बताओ, एक जगह पे मिंकी बताओ, एक जगह पे टिंकी बताओ, ऐसा कुछ नहीं। आपको बस कुछ चीज़ें ऐड ऑन करनी पड़ती है, कुछ चीज़ों को स्किप करना पड़ता है। हर जगह पर हम एक ही इंफॉर्मेशन नहीं शेयर कर सकते। नाम आपका तो यही रहेगा, आपका एड्रेस तो वही रहेगा। कहीं कहीं पे एड्रेस बताना मैंडेटरी होता है, कहीं कहीं पे एड्रेस बताना जरूरी नहीं है, कहीं कहीं पे आपके फैमिली मेंबर को बताना जरूरी होता है, कहीं पे फैमिली मेंबर को बताना जरूरी नहीं होता। इस तरीके से हम introduction देते हैं। So today I am gonna tell you that how could you introduce yourself effectively in different settings, चाहे वो एंकरिंग हो, ऑडिशन हो, interview हो, या फिर प्रेजेंटेशन हो, स्पीचेस हो, या फिर स्कूल हो, कॉलेज हो, हर जगह पर आप इंप्रेसिव introduction देके आ सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में अपने introduction को भर भर के लिखिएगा। दुनिया के हर एक introduction में कुछ चीजें कॉमन होती हैं, जिन कॉमन चीजों को जानने के बाद आप किसी भी टाइप का introduction बहुत ही ईजिली तैयार कर सकते हो और प्रेजेंट कर सकते हो। So let me tell you all of those common things here. तो सभी की सभी चीजें मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। चलिए, introduction, introduction, introduction को हिंदी में हम परिचय बोलते हैं। परिचय का मतलब होता है when you tell about yourself, जब आप खुद के बारे में बताते हो, आपका नाम क्या है, आप कहाँ से आते हो, आपकी क्या क्वालिफिकेशंस है, आपके क्या एक्सपीरियंसेस हैं, आपकी क्या हॉबी है, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, तो उसे हम introduction बोलते हैं। Introduction को हम शॉर्ट में इंट्रो भी बोलते हैं। इंट्रो, जैसे अभी वीडियो का इंट्रो होता है, ठीक है, आपका कोई भी चीज़ है जिसका हम इंट्रो देते हैं, भाई ये किस चीज़ के बारे में है, ये क्या है, उसका एक इंट्रो होता है, introduction होता है, राइट। अब किसी का भी introduction अगर आपको लेना हो तो आप बोलेंगे introduce yourself. क्या बोलेंगे? Introduce yourself, introduce yourself, खुद को परिचित कराइए। अमेरिकन एक्सेंट में इसको हम इंट्रोड्यूस बोलेंगे, ना कि introduce. Introduce is in British accent and introduce is in American accent, ठीक है। Introduce yourself, आप किसी में भी बोल सकते हो, introduce yourself, introduce yourself, introduce yourself. This is in American. And if you want to say in British accent, so you can, you gotta say like introduce yourself, introduce yourself, introduce yourself, introduce yourself. ठीक है, खुद को introduce कराइए। या फिर आप कह सकते हैं give me your introduction, give me your, your introduction, अपना परिचय दीजिए, ठीक है। Give me your introduction, excuse me sir, give me your introduction, excuse me ma'am, give me your introduction, excuse me buddy, please give me your introduction. तो इस तरीके से अपना परिचय दीजिए। या फिर आप कह सकते हैं tell me about yourself, tell me about yourself, tell me about yourself, खुद के बारे में मुझे बताइए, tell me about yourself. American accent में इसको हम अबाउट yourself बोलते हैं क्योंकि T and Y is assimilating here, right, then sound changes. About yourself, tell me about yourself, tell me about yourself, excuse me sir, tell me about yourself, excuse me buddy, tell me about yourself, excuse me boy, tell me about yourself, excuse me, tell me about yourself, please tell me about yourself. तो अपने बारे में मुझे बताइए। तो इस तरीके से हम किसी भी इंसान का परिचय पूछ सकते हैं। उसके बाद कौन सी सेटिंग में है वो कैसे answer करेगा। अगर वो सेटिंग, सेटिंग का मतलब होता है place, right, setting means the place. हम introduction कहाँ पे देने जा रहे हैं, what is the place, कौन सा प्लेस है वो, right, where are you going to give your introduction. अगर वो प्लेस है जॉब interview, जॉब interview, अगर वो जॉब interview है तो वहाँ पर कुछ अलग introduction उसको देना पड़ेगा। अगर वो फैमिली गैदरिंग है, फैमिली के मेंबर सब इकट्ठा हुए हैं, तो वहाँ पर कुछ वो introduction अलग देने वाले हैं। अगर वो आपका स्कूल है या फिर कॉलेज है तो वहाँ पर आपका introduction कुछ अलग हो जाएगा। अगर वो प्रेजेंटेशन है या फिर स्पीच है तो वहाँ पर introduction अलग हो जाएगा, प्रेजेंटेशन और स्पीच। या फिर वो एंकरिंग है तो वहाँ पर introduction अलग देना पड़ता है, अंडरस्टूड। या फिर आप, अ, सोशल गैदरिंग में हो, वहाँ पर भी introduction आपको अलग देना पड़ेगा, social gathering, social gathering, understood. So introduction किसी का पूछने के लिए हम ये सब फ्रेजेस यूज करते हैं। ये सब हमारी सेटिंग हो गई है, job interview, family, school, college, presentation, speech, anchoring, social gatherings, हम इन जगह पे अपने introduction को देते हैं। कुछ चीज़ें कॉमन होंगी जिसको हम हर जगह पे बताएंगे और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिसको हम अलग-अलग जगह पे बताने वाले हैं। तो लेट्स लर्न दोज थिंग्स। आइए बता ही देता हूँ कि वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसे हमें हर एक introduction में बोलना ही पड़ता है। So here we go, number one, number two and number three. Let me reveal it one by one. Number one, greeting. Number two, gratitude. Gratitude. Number three, name. These three things are common in all of the introductions. हर एक तरीके के introduction में ये तीन चीजें बतानी ही पड़ती हैं। ये क्या है, चलिए सीखते हैं एक एक करके। ग्रीटिंग का मतलब होता है अभिवादन, अभिवादन।
अभिवादन का मतलब होता है जिसमें हम नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल करते हैं, वैसे ही हमें english में करना होगा, राइट। जैसे कि हम english में बोलते हैं हाय, या फिर हम बोलते हैं hey, hi, hi friends, hey friends, hi buddy, hey buddy, ठीक है। ये होता है इनफॉर्मल, इसको हम अपने छोटों के साथ यूज करते हैं, अपने जूनियर के साथ यूज करेंगे या फिर अपने, अ, बराबर वाले लोगों के साथ यूज करते हैं। ये एक इनफॉर्मल तरीका होता है, दोस्तों को सा-, दोस्तों के साथ हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Hi, my name is Jas, hi I am Jas, ठीक है। इस तरीके से मैं, मैं अपना introduction दे सकता हूँ अपने दोस्तों के साथ, अपने छोटों के सामने, ठीक है। हाय या फिर hey. When you talk about the senior people और एल्डर पीपल, उनसे बातचीत करनी है तो आप थोड़ा रिस्पेक्ट में बात करते हो, आप बोलते हो hello, hello sir, hello ma'am, hello brother, hello पापा, हेलो दादाजी। तो इस तरीके से हम बोलते हैं हेलो। हेलो दोनों का मतलब क्या होता है? नमस्ते, नमस्कार हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर आप टाइम के अकॉर्डिंग बोलना चाहते हो तो आप good morning, good, good evening, good afternoon बोल सकते हैं, गुड मॉर्निंग, ठीक है। गुड मॉर्निंग, ज़्यादातर लोग इसको बोलते हैं good morning, but good morning नहीं बोलना, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग मत बोल देना, यह है good morning, good morning. American में साउंड करेंगे तो गुड मॉर्निंग हो जाता है, because D changes its sound, it is pronounced as B, then we say good morning, good morning sir, good morning ma'am, good morning class, ठीक है, good morning class, good morning, और you can say good morning, good morning, good morning everyone, good morning everyone. Don't pronounce this D letter here, such as good morning. Mm-mm. You have to pronounce this good morning ladies and gentlemen, good morning sir, good morning sir, good morning ma'am. इस तरीके से हम इसको प्रोनाउंस करेंगे। ये हो गया हमारा अभिवादन। अगर आपको आफ्टरनून में करना है तो बोलेंगे good afternoon sir, good afternoon ma'am, right, good afternoon, और you can say good evening, good evening, right, good evening, good evening sir, good evening ma'am, good evening everyone. इस तरीके से हम अभिवादन कर सकते हैं। गुड नाइट कुछ लोग बोल देते हैं गलती से, तो ये कभी मत बोलिएगा। Good night is never going to be the greeting, ये कभी ग्रीटिंग नहीं होती है, एक तरीके से फेयरवेल स्टेटमेंट है। जब आप किसी से शाम के समय विदाई ले रहे होते हो तब आप बोलते हैं good night sir, good night ma'am, good night brother, good night चाचा जी, गुड नाइट। तो गुड नाइट का मतलब हो गया good night, good night sir, good night ma'am. इसका मतलब था शुभ रात्रि, अब नहीं मिलने वाले रात भर हम लोग, सुबह मिलेंगे, ठीक है, गुड नाइट, गुड नाइट। तो एक बार ही मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ था कि एक मेरी स्टूडेंट थी, मैं जब भी उधर से गुजर के जाता था तो she was wishing me good night sir, मैं भी गुड नाइट बोल के चला आता था। एक दिन ऐसे ही क्या हुआ कि उसने रोक लिया पहले, सर आप रुक जाइए। मैंने कहा क्या हुआ? उसने कहा सर जब भी मैं आपको विश करती हूँ गुड नाइट तो आप चले क्यों जाते हैं? मैंने कहा गुड नाइट का मतलब तो अलविदा होता है, शाम के समय हम लोग विदाई ले रहे होते हैं तो गुड नाइट बोलते हैं। मुझे लगा कि तुम मुझे, अ, गुड नाइट बोल के कहती हो जाने के लिए, तो मैं चला जाता हूँ। तो उसने कहा नहीं सर मैं चाहती थी कुछ मुझे पूछना था।
तो मैंने बोला गुड नाइट नहीं, तब आपको गुड इवनिंग बोलना पड़ेगा। ऐसे ही करके आप ये गलती मत करना कि शाम देखा गुड नाइट निकल आया। जब भी आप बात अपनी स्टार्ट करते हो, whenever you start your conversation at evening, so you gonna say good evening sir, चाहे वो रात के ग्यारह क्यों ना बज गए हो। रात के ग्यारह देख कर यार ग्यारह बज गए, आधी रात हो गई तो गुड नाइट ही बोलेंगे। नहीं नहीं, नहीं बिल्कुल मत बोलिएगा, it will be incorrect for you. So you gonna say good night when you are departing. जब आप डिपार्ट कर रहे हो तो good night is never gonna be greeting, तो ये ग्रीटिंग नहीं है। Next we have gratitude. Gratitude का मतलब होता है कृतज्ञ, ठीक है, कृतज्ञ, इसका मतलब हमें कृतज्ञता दिखानी है, राइट। कृतज्ञ का मतलब होता है क्या? ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है कृतज्ञता। तो कृ-, कृतज्ञ का मतलब होता है whenever you pay thanks to a person, right. किसी भी काम के लिए जब हम किसी का धन्यवाद करते हैं तो उसको बोलते हैं कृतज्ञता, ठीक है। And gratitude is very nice attitude. Gratitude बहुत अच्छा वाला एटीट्यूड होता है। जब भी कोई आपके लिए कुछ छोटा सा भी कर देना उसको धन्यवाद बोलो, थैंक यू बोलो। तो वह हमें थैंक करना होता है अपने, जिसने भी हमें वो मौका दिया है introduction देने का, उसको आप पहले धन्यवाद करेंगे। कैसे धन्यवाद करेंगे ये देखिए, आप कह सकते हैं thank you so much, thank you so much. किस चीज़ के लिए धन्यवाद कर रहे हो? फॉर दिस ब्यूटीफुल, आप इसके तारीफ में यहाँ पे कुछ भी वर्ड लगा सकते हो, फॉर दिस ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल की जगह आप बोल सकते हैं अमेजिंग, वंडरफुल, गोल्डन, डायमंड, कोई सा भी बोल सकते हो। Thank you so much for this beautiful opportunity, you can say opportunity और चांस, ठीक है, आप चांस बोलो या फिर अपॉर्चुनिटी बोलो, to introduce, to introduce myself, ठीक है, मुझे अपने आप को इंट्रोड्यूस कराने के लिए ये मौका देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for this beautiful opportunity to introduce myself, thank you so much for giving me this opportunity, ठीक है, thank you so much for this beautiful opportunity to introduce myself, ठीक है, इस प्यारी सी अपॉर्चुनिटी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो वो जो आपको introduction देने के लिए बोला ना, उसको भी बड़ा अच्छा फील होगा, यार बड़ा अच्छा लड़का है, ग्रेटिट्यूड कर रहा है, ठीक है। तो आप हमेशा धन-, धन्यवाद करें, चाहे वो आपका इंटरव्यूअर हो, चाहे आपका दोस्त हो, चाहे जिसने भी आपको वो अपॉर्चुनिटी दी, भाई थोड़ा introduction दे दो अपना, तो उसको धन्यवाद कर देना, ठीक है। तो आप इसके पहले एक फ्रेज भी यूज कर सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद करना चाहूँगा, तो आप बोल सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, और यू कैन से फर्स्टली, ठीक है, आप चाहे फर्स्टली बोलो या फिर बोलो first of all, first of all, first of all, first of all, thank you so much sir for giving me this wonderful opportunity to introduce myself, ठीक है, फॉर गिविंग मी बोल सकते हो, जैसे for giving me this beautiful opportunity, ठीक है, फॉर के बाद आई एन जी लगा देंगे आप, for giving me this beautiful opportunity to introduce myself, मुझे ये introduction देने के लिए, मौका देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ग्रेटिट्यूड करें। थर्ड होता है आपका नेम। नेम, आपका नाम कैसे बताना है, how will you tell your name. ज़्यादातर लोग अपने नाम को बताने में भी गलती कर जाते हैं, they tend to tell like myself Jas, <laughs> My self Jas, मैं हूँ जैस, मैं स्वयं जैस हूँ, मैं स्वयं ब्रह्मा हूँ। तो वो स्वयं वाला मसला होता है क्योंकि गलत हो जाएगा वो, ठीक है। कभी भी आपको बोलना है तो आप बोलेंगे माय नेम इज, क्या बोलेंगे? My name is, my name is, अब आपका पूरा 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 नाम लगा दो, my name is Jas, my name is Jas. आपका नाम हो गया सुरेश तिवारी मान लीजिए, तो आप बोलेंगे my name is Suresh Tiwari. या फिर आपका नाम प्रियंका चोपड़ा है तो आप बोलेंगे my name is Priyanka Chopra, my name is Priyanka Chopra. या फिर आप बोल सकते हो this is, this is is mostly used when you are on the stage. जब आप स्टेज से अपना introduction दे रहे होते हैं तो आप दिस इज लगा के बोलते हैं, because you indicate towards yourself, खुद को आप इंडिकेट कर रहे होते हैं, इसलिए आपको दिस इज लगा के बोलना है। Hey everyone, this is Jas, hello everyone, this is Jas, hello sir, this is Jas. तो इस तरीके से अपना नाम लगा दो। या फिर आप बोल सकते हैं I am, I am little informal होता है, I am लगा के अपना नाम बोलेंगे। Hello everybody, I am Jaswant, I am Jas, I am Suresh, I am Jacqueline Fernandez, कुछ भी आपका नाम हो आप रख सकते हो, ठीक है। तो I am उसके बाद अपना नाम लगाइए, या फिर दिस इज अपना नाम लगाइए, माई माय नेम इज अपना नाम लगा दीजिए। लेकिन आप माई सेल्फ नहीं बोलेंगे। You will not say myself Jas, myself Priyanka, myself Priya, myself Sonakshi Sinha, ऐसे नहीं बोल सकते, because myself is incorrect, grammatically ये इनकरेक्ट होता है, ये स्टेटमेंट बन ही नहीं रहा। फॉर्मल कौन सा होता है? My name is, very very formal है वो, ठीक है। इसको आप कहीं पे भी यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दिस इज भी सही है, इसको भी आप यूज कर सकते हैं, but I am is little informal, ये इनफॉर्मल होता है। आप अपने बड़ों के सामने I am ना लगाएं, ना लगाएंगे तभी सही है, right. Don't use I am with your seniors, ठीक है, सीनियर के सामने मत यूज करिएगा I am. तो ये हो गया, ये तीन चीज़ें बहुत ही कॉमन होती है हर एक introduction में, चाहे वो interview का introduction हो, चाहे वो एंकरिंग का introduction हो, चाहे वो आपके प्रेजेंटेशंस में हो introduction, कहीं पे भी introduction देना है तो ये तीन चीज़ें बोलनी पड़ती है। आप इसको याद रखिएगा, जी जी एन, जी जी एन, ठीक है। क्या याद करेंगे? G G N, greeting, greeting, gratitude and name, greeting, gratitude and name, G G N, ठीक है। ग्रीटिंग कैसे करनी है? हाय सर, हे सर नहीं बोलना, क्योंकि हाय और हे क्या होता है? इनफॉर्मल होता है। आपको सर के लिए क्या यूज करना पड़ेगा? Hello, hello sir, hello everyone, hello all of you, hello ladies and gentlemen, hello everyone, good morning, good morning लगा रहे तो good morning everyone, my name is Jas, Uh, thank you so much sir for giving me this beautiful opportunity to introduce myself. Well, my name is Jas, I am from, then उसके बाद हम आगे वाला introduction देना शुरू कर देते हैं। So let's learn now the different introductions at different settings. अलग अलग सेटिंग पे कैसे कैसे हम introduction देंगे, क्या क्या चीज़ें बतानी होती है, अब हम उसको सीखने जा रहे हैं। जैसे कि अगर आप एंकरिंग में introduction दोगे तो क्या क्या चीज़ें बतानी होंगी, अगर आप ऑडिशन में introduction दे रहे हो तो क्या क्या चीज़ें बतानी होंगी, अगर आप प्रेजेंटेशन में introduction दे रहे हो तो क्या क्या चीज़ें बतानी होंगी। Let's learn those things. अगर आप एक स्कूल या फिर कॉलेज में हैं और एक इंप्रेसिव introduction देना चाहते हैं तो आपको यूज करना चाहिए सिर्फ ये दस points: greeting, gratitude, name, address, parents, qualification, personality, hobby, target and closing.
हो गया introduction. Let me deal with one by one and you have to also write your introduction. आपको खुद का भी introduction लिखना है मेरे साथ। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें ग्रीटिंग करनी होती है। ग्रीटिंग का मतलब होता है अभिवादन, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्र, ये करना होता है। और english में हम क्या कर सकते हैं? Good morning sir, good morning everybody, good morning ladies and gentleman, good morning ma'am, good morning my dear friends. इस तरीके से हमें ग्रीट करना है। And after greeting we will gratitude, we will give the gratitude to our teacher. हम अपने टीचर को ग्रेटिट्यूड देते हैं जिन्होंने हमें वो मौका दिया है कि आप apna introduction दे सकते हैं। तो introduction में आपको पहले ग्रीट करना है, फिर उनको ग्रेटिट्यूड करना है। ग्रीट कैसे करना है? Good morning sir, good morning everybody, good morning ma'am, good morning everybody, good morning my dear friends. इस तरीके से आपने ग्रीट किया। उसके बाद आपको ग्रेटिट्यूड देना है। Thank, first of all thank you so much sir for giving me this wonderful opportunity to introduce myself. सबसे पहले ये वंडरफुल अपॉर्चुनिटी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो इस तरीके से आप उनका धन्यवाद कर सकते हो। And then you have to tell your name. उसके बाद आपको अपना नाम बताना है। तीनों एक बार मिला के करते हैं। Good morning sir, good morning everybody. First of all, thank you so much, sir, for giving me this opportunity to introduce myself. My name is Jas. My name is Jas. आप अपना नाम बता सकते हो। My name is Sandeep. My name is Priya. My name is Priyanka. My name is, uh, जो भी आपका नाम हो आप लगा दीजिए। उसके बाद आपको अपना एड्रेस बताना होता है। Let's deal with the address. Address कैसे बताएंगे? एड्रेस बताने के लिए आप कई सारे फ्रेजेस का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि I am from, I am from, I am from, and then you have to tell the place. I am from India, I am from Japan, I am from Nigeria, I am from Bangladesh, I am from Jharkhand, I am from Rajasthan, I am from Madhya Pradesh. कुछ इस तरीके से आप अपना गांव या फिर आपका कोई भी लोकेशन आप यहाँ पे दिखा सकते हो। एंड उसके बाद आप बोल सकते हैं I hail from, I hail from. Hail from का मतलब ये होता है मैं वहाँ से हूँ। I hail from particular place, I hail from Allahabad, I hail from Azamgarh, I hail from Jaunpur. इस तरीके से आप अपनी जगह का नाम लगा सकते हो। और you can say I reside at, I reside at या फिर इन, I reside in, मैं वहाँ पे निवास करता हूँ। I reside in Mumbai, I reside in Delhi, I reside in Rajasthan, I reside in Sikkim, I reside in Shimla, I reside in Ooty, I reside in Orissa. जहाँ से भी आप वहाँ पे प्लेस लगा दो। या फिर आप कह सकते हैं I live, I live in, in और एट। अगर आपको दो जगह का नाम बताना है, एक जगह बड़ा है एक जगह छोटा है, तो आप ये फ्रेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। I live in, वो बड़े प्लेस का नाम, फिर उसके बाद वो छोटे प्लेस का नाम इधर लगा देंगे। जैसे अगर मैं बोलूँ कि मैं इंडिया के, मैं इंडिया के यूपी में रहता हूँ, तो यूपी छोटा है इन कंपेयरिंग विद दिस। अगर हम इसे कंपैरिजन करें तो ये इंडिया बहुत बड़ा है और यूपी बहुत छोटा है, तो हम बोलेंगे I live in India at UP, I live in India at UP. तो इस तरीके से मैं जगह बता सकता हूँ। या फिर मैं यूज़ कर सकता हूँ एक फ्रेज है I belong to, I belong to. Belong to का मतलब होता है यहाँ से मैं संबंध रखता हूँ। I belong to Chhattisgarh, I belong to Bihar, I belong to Samastipur, I belong to जो भी आपका प्लेस है वहाँ पे लगा सकते हैं, मैं यहाँ से बिलोंग करता हूँ। या फिर कभी-कभी हम बोलते हैं कि मैं यहाँ पे पैदा हुआ हूँ, यहाँ पे बड़ा पला बढ़ा हूँ, तो इसके लिए बोलते हैं I I was born I was born I was born and raised I was born and raised in उस जगह का नाम। I was born I was born and raised in Jaunpur, I was born and raised in Madhya Pradesh, I was born and raised in Delhi. जहाँ पे भी आप पैदा हुए हैं और बड़े पले बड़े हुए हैं तो उस जगह को बताने के लिए आप I was born and raised in लगा के हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये सब कुछ फ्रेजेस हो गए जिससे आप अपने प्लेस को बता सकते हो। एक और फ्रेजेस जैसे कि आप बोल सकते हैं I am inhabitant of, inhabitant inhabitant of, मैं यहाँ का निवासी हूँ, such as I am inhabitant of Uttar Pradesh. अगर आपको सबसे बोलना उत्तर प्रदेश से हूँ मैं, तो बोल सकते हैं I am from Uttar Pradesh, I hail from Uttar Pradesh, I reside in Uttar Pradesh, I live in Uttar Pradesh, I belong to Uttar Pradesh, I was born and raised in Uttar Pradesh, I am inhabitant of Uttar Pradesh. तो इस तरीके से मैं अपने प्लेस को बता सकता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया हमारा कुछ प्लेस बताने का तरीका। उसके बाद हमें बताना होता है, एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ प्लेस से रिलेटेड कि जब भी अगर आपको ऐसा बताना हो कि आपका कॉलेज जहाँ पे, आपका इंस्टीट्यूट जहाँ पे, आपका कोचिंग जहाँ पे है, जहाँ पे आप introduction दे रहे हैं, अगर वो जगह वहीं से है जहाँ से आप हैं, तो आप उसके पहले उसके बाद में आप इट सेल्फ लगा देना, बस इट सेल्फ। जैसे मान लो कि आ, मैं हूँ दिल्ली से, ठीक है, मैं मान लीजिए कि मैं मुखर्जी नगर से हूँ, मैं मुखर्जी नगर से हूँ और मुखर्जी नगर में ही मेरा स्कूल है जहाँ पे मैं introduction दे रहा हूँ, तो मैं बोल सकता हूँ I am from Mukherjee Nagar itself, I am from Mukherjee Nagar itself, तो मैं वहीं से हूँ। I hail from Mukherjee Nagar itself, मैं वहीं से, वहीं पे बिलोंग करता हूँ, वहीं से हूँ भाई। तो इस तरीके से मैं अपना एड्रेस बता सकता हूँ। ठीक है, तो these are the phrases used to tell your address. तो हमने एड्रेस भी बता लिया, let me erase this. यहाँ तक आप लोग अपना introduction लिख लीजिए, उसके आगे चलते हैं हम लोग। Let's go ahead. Right, we have covered greeting, gratitude, name and address. अब चारों मिला के बोलिए एक बार, जैसे good morning sir, good morning everybody. First of all, thank you so much sir for giving me this opportunity to introduce myself. My name is Jas, I am from Uttar Pradesh. मैं उत्तर प्रदेश से हूँ। उसके बाद हम आएंगे पेरेंट्स का introduction. ये ऑप्शनल होता है, आप इसको बताना चाहें तो बताइए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने स्टार लगा दिया हुआ है। पेरेंट्स, मम्मी पापा, इनका भी introduction देंगे। हम कैसे बताएंगे मम्मी पापा का नाम? तो आप बोल सकते हैं माय फादर्स, मेरे पापा का नाम है तो my father's name is and then mister, उनका फुल नेम लगा देंगे। My father's name is mister X Y Z. तो जो भी आपके पापा का नाम है यहाँ पे लगा लीजिएगा। उसके बाद आपके पापा जी क्या करते हैं, तो he is he is उनका प्रोफेशन बता दो, जैसे he is a businessman, he is an engineer, जो भी वो आपके पापा जी हैं वो बोल सकते हो। तो my father's name is mister this and he is an engineer, he is a teacher. इस तरीके से पापा का नाम बता सकते हो। या फिर आप मम्मी का नाम बताने के लिए यूज करेंगे ऐसे ही, my mother's name is, my mother's name is, मेरी मम्मी का नाम है मिसेज, उनका फुल नेम लगा देंगे। My mother's name is Mrs X Y Z, पूरा उनका फुल नेम लगा देंगे। तो इस तरीके से मम्मी और पापा का नाम बताएंगे। और मम्मी क्या करती है, उनका प्रोफेशन, ऑक्यूपेशन क्या है, तो उसके लिए she is, she is a doctor, she is a teacher, she is a housewife. अगर मम्मी आपकी हाउस वाइफ है, घर को संभालती हैं, तो उसके लिए आप बोलेंगे हाउस वाइफ, हाउस वाइफ, या फिर आप बोल सकते हैं होम मेकर, होम मेकर, ठीक है, हाउस वाइफ, होम मेकर, कोई सा भी एक वर्ड लगा सकते हैं। She is a housewife और अ होम मेकर, वो एक गृहिणी है। तो इस तरीके से मम्मी की हम ऑक्यूपेशन, प्रोफेशन को बता सकते हैं। ये हो गया हमारे पेरेंट्स का introduction. या फिर एक फ्रेज होता है जिससे आप दोनों का introduction एक बार में बता सकते हो। Let me erase this. जैसे अगर आपको एक सेंटेंस में ही अपने मम्मी पापा का introduction दे देना है तो आप बोलेंगे I am सन, या फिर अगर आप डॉटर हैं तो I am सन, या फिर आप डॉटर लगा दिए, ठीक है, ऑफ मिस्टर पापा का नाम एंड मिसेज, एंड मिसेज मम्मी का नाम लगा दो, एक बार में हो जाएगा। जैसे I am son of mummy papa, मतलब बेटा हो तो I am son of mister पापा का नाम एंड मिसेज मम्मी का नाम, एक बार में introduction हो जाएगा। My, then he is, he is a farmer, he is a doctor, he is an engineer, she is a, जो भी मम्मी है, she is a housewife. इस तरीके से मम्मी और पापा का introduction दे सकते हैं। Now let's go ahead. So we have done the parents as well. Now we gonna deal with the qualifications. अब हम क्वालिफिकेशन को डील करेंगे कि कैसे क्वालिफिकेशन बताएं अपने introduction में। क्वालिफिकेशन बताने के लिए आपके पास कई फ्रेजेस होते हैं, जैसे कि मैं पढ़ता हूँ इस क्लास में, तो I study, I study in, अब कौन से स्टैंडर्ड में, कौन से ग्रेड में हो आप लगा दो। I study in tenth grade या फिर टेंथ स्टैंडर्ड, हम स्टैंडर्ड लगा दें, स्टैंडर्ड, या फिर आप ग्रेड लगा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप टेंथ, ट्वेल्थ, नाइन्थ, एट्थ कुछ भी पढ़ लो। I study in tenth standard, I study in eighth standard, I study in eighth grade, I study in third grade. तो इस तरीके से हम अपने क्लास को बताते हैं। या फिर हम बोल सकते हैं कि I am student of, I am student of, मैं इस कक्षा का स्टूडेंट हूँ, विद्यार्थी हूँ। I am student of class tenth, eleventh, जो भी बोलना है। अगर टेंथ के स्टूडेंट तो आप बोलेंगे I am student of class tenth, I am student of class twelfth. इस तरीके से हम अपना introduction दे सकते हैं, मतलब अपना क्वालिफिकेशन बता सकते हैं। और अगर आपको बोलना है कि मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, मास्टर्स की डिग्री ले रहा हूँ, तो इसके लिए आप बोल सकते हैं I am pursuing I am pursuing masters degree. Bachelor's degree मतलब बीए वगैरह अगर कर रहे हैं तो आप बैचलर्स डिग्री कर रहे हैं। I am pursuing masters, masters degree. किस चीज़ में मास्टर की डिग्री ले रहे हो? साइंस में ले रहे हो तो साइंस लगा दो। I am pursuing masters degree in science, in chemistry, जो भी लगाना है। अगर मैं केमिस्ट्री में मास्टर कर रहा हूँ तो बोलूँगा I am, I am pursuing masters degree in chemistry. कहाँ से कर रहा हूँ? फ्रॉम उस कॉलेज या फिर उस यूनिवर्सिटी का नाम लगा देंगे। I am pursuing masters degree in chemistry from D U, Delhi university. तो इस तरीके से हम अपनी क्वालिफिकेशन बताते हैं। अगर आप मान लो कि कुछ कर चुके हो लाइफ में, कोई क्वालिफिकेशन आपकी कंप्लीट हो गई है, तो उसके लिए हम अलग फ्रेज लगाते हैं। Let me erase this, आप प्लीज़ पॉज करके लिखते जाइएगा, ठीक है। चलो, अगर आपको बोलना है कि मैं ये कंप्लीट कर चुका तो बोलेंगे I have completed, I have completed masters, I have completed masters degree from उस यूनिवर्सिटी का नाम, उस कॉलेज का नाम लगा देंगे। I have completed masters degree from this college, from this university. या फिर बोल सकते हैं I, I have completed, I have completed B A, B Com, right, M Com, जो भी आप क्लास कर चुके हो। I have completed B Com from that college, from that university, तो उस यूनिवर्सिटी से मैंने किया है। तो इस तरीके से आप अपनी क्वालिफिकेशन बता सकते हैं। I hope you understood this. अगर आप लाइफ में कुछ बन चुके हो, क्वालिफिकेशंस बताने की मैं एक इंजीनियर हूँ ऑलरेडी, तो I am an engineer direct बोल सकते हैं। I am an engineer, I am a professor, I am a lawyer, I am an advocate, right. इस तरीके से हम क्वालिफिकेशन बता सकते हैं। I hope you have done with your qualification as well. ठीक, एक बार हम, अ, छः के छः पूरा मिला के बोलते हैं। लाइक फिर से ग्रीटिंग करो आप। Good morning sir, good morning everybody. First of all thank you so much sir for giving me this opportunity to introduce myself. My name is Jas, I am from, या फिर I hail from, I reside in, कुछ भी लगा के बोल सकता हूँ। I am from Uttar Pradesh. My father's name is Mister X Y G and my mother's name is Missus X Y G. He and she is, इस तरीके से मैं बता दूंगा। क्वालिफिकेशन बताने के लिए आई स्टडी इन, या फिर I pursue, I am pursuing B Com, B S C, जो भी आप कर रहे हो उसको बता दो। And then you go to the personality. Personality का मतलब होता है कि आप कैसे हो ये बताओ। जैसे आप बड़ा इंट्रोवर्ट तो नहीं हो, एक्सट्रोवर्ट नहीं हो, या फिर कॉन्फिडेंट हो, या फिर कॉन्फिडेंट नहीं हो, इंथुजियास्टिक हो, कैसे हो, वो बताने के लिए कई सारे वर्ड्स आप लगा सकते हैं। जैसे I am N या फिर ए, कुछ भी लगा के आप इनोवेटिव लगा दो। इनोवेटिव मतलब होता है हमेशा नया नया करने वाला इंसान। I am an innovative person, मैं एक, एक इनोवेटिव पर्सन हूँ। या फिर आप बोल सकते हो कि I am a confident, I am a confident person, I am goal oriented, मैं गोल ओरिएंटेड हूँ, ठीक है, मैं गोल पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। या फिर आप बोल सकते हैं I am hard working person, hard working person, या फिर आप बोल सकते हैं I am self motivated, मैं खुद से मोटिवेटेड इंसान हूँ, I am self motivated person, ठीक है। तो कुछ भी ऐसे वर्ड्स आप लगा सकते हैं। I am enthusiastic, मैं बड़ा हमेशा एनर्जेटिक रहता हूँ, I am energetic person, personality person, ठीक है, एनर्जेटिक। और भी वर्ड्स आप अपनी पर्सनैलिटी को डिस्क्राइब करने के लिए लगा सकते हैं। तो एक बस एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। तो आप बोल सकते हैं कि I am an innovative person, I am a confident person, I am a goal oriented person, I am a hard working person, I am a self confident person, I am a self motivated person, I am energetic person, कुछ भी, I am an energetic person, कोई भी लगा के अपनी हम पर्सनैलिटी बता सकते हैं। Then let's go ahead. Please इसको बनाते जाइएगा, फिर लास्ट में आप इसको बढ़िया से लिख के बोलिएगा। And then we have hobby, अपना शौक बताते हैं, हमें क्या पसंद है स्पेयर टाइम में करना। स्पेयर मतलब होता है फ्री टाइम। फ्री टाइम में हम क्या करके रिलैक्स होते हैं, मज़ा आता है, उसको हमें बोलते हैं हॉबी, शौक, ठीक है। आपके शौक क्या है उसको बताने के लिए हम कई सारे फ्रेजेज यूज करते हैं, जैसे कि I love, like, enjoy, कोई सा भी एक वर्ड लगाओ, आगे आप अपने हॉबी को बताने के लिए I N G form में बताती हो। जैसे मुझे म्यूजिक सुनना बहुत पसंद है, तो बोलोगे आप I love listening to music, I like listening to music, I enjoy listening to music. इस तरीके से बताइए। आपने बोला कि मुझे ना फ़ोन चलाना बड़ा अच्छा लगता है, I love using phone, I love using phone, या फिर I like using phone, I enjoy using phone. कई सारी हॉबीज़ भी बता सकते हैं, जैसे I love enjoying movies, I love watching movies, playing cricket, watching you know songs, listening songs, कुछ भी ऐसे, लिसनिंग टू सॉन्ग्स, कुछ भी ऐसे लगा के हम बोल सकते हैं अपनी हॉबी। या फिर हमारे पास अलग फ्रेज है, जैसे I am interested in, I am interested in, मैं इस चीज़ में इंटरेस्टेड हूँ, I N G लगा के बोलना। जैसे I am interested in suffering net, I am interested in talking to the friends, I am interested in playing outdoor games, मुझे आउटडोर गेम्स खेलने में इंटरेस्ट है, तो I am interested in आगे I N G form में लगा के बोल दीजिएगा, तो इससे आपकी हॉबी पता चलती है। या फिर जन्म सिद्ध से बताया हुआ, ये आपका जन्मों से बताया हुआ फ्रेज एक होता है कि माय हॉबी इज, बच्चा बच्चा ये बोलता है my hobby is playing cricket, ठीक, my hobby is playing cricket, my hobby is listening to music, my hobby is meeting to you know new people, my hobby is sleeping, जो भी हो, तो आप माई हॉबीज़ करके बोल सकते हैं। एक सिंगल हॉबी बतानी तो माई हॉबी इज, अगर ढेर सारी हॉबीज़ है तो my hobbies are, my hobbies are, आप बाकी I N G form में बताते चले जाओ। My hobbies are listening to music, using phone, operating computer, playing games, कुछ इस तरीके से हम बता देंगे। तो ये हो गई हमारी हॉबी, ठीक है। We have done our hobby, now we gonna deal with the target, ninth one.
अब हम बताएंगे अपना टारगेट या फिर फ्यूचर प्लान, हम फ्यूचर में क्या करने वाले हैं, वो बताने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं कि भैया मैं बनना चाहता हूँ, I want to become, I want to become, क्या बनना लगा दो, I want to become an engineer, I want to become a doctor, I want to become an I S, I want to become a businessman, कुछ भी इस तरीके से आप क्या बनना चाहते हो। या फिर आप बोल सकते हो I want to be, I want to be, इसको आप शॉर्ट में I want be, I want become, ठीक है, इस तरीके से बोल सकते हैं। I want be a doctor, an engineer, a nurse, you know, a police officer, कुछ भी ऐसे बनाना है लगा दो। अब दोनों में डिफरेंस है, I want to be और बिकम। अगर जिसमें आप बिकम बोलते हो ये फुल प्रोसेस को दिखाता है कि आप कैसे कैसे बनेंगे, ठीक है, आप पहले ये डिग्री लेंगे, फिर उसके बाद ये ट्रेनिंग लेंगे, फिर आप बनेंगे। लेकिन I want to be मतलब होता है मैं बनना चाहता हूँ, वो प्रोसेस नहीं दिखा रहे हो आप कि मैं ये प्रोसेस करके बनूंगा, मैं बस बन जाऊंगा। I want to be, I want to be a doctor. लेकिन I want to become a doctor, इसका मतलब मैं पूरा प्रोसेस करूंगा, पहले मैं नीट का एग्जाम क्लियर करूंगा, नीट क्लियर करूंगा, उसके बाद मैं एम बी बी एस की डिग्री लूंगा, फिर उसके बाद मैं प्रैक्टिस करूंगा, फिर उसके बाद मैं अपना हॉस्पिटल ओपन करूंगा, फिर गवर्नमेंट सेक्टर में काम करूंगा। इस तरीके से पूरा बिकम मतलब प्रोसेस, ठीक है। या फिर आप बोल सकते हैं मेरा सपना ये बनने का, तो I dream to be, I dream to become, क्या लगा दो, I dream to become a doctor, I dream to become a politician, मेरा एक पॉलिटिशियन बनने का मन है, I dream to become a motivational speaker. तो इस तरीके से हम बता सकते हैं I want to be या फिर I want to become, कोई भी लगा दो कि मैं बनना चाहता हूँ, मेरा ये सपना है। या फिर my target is to be, ठीक है, my target is to be, मेरा टारगेट है इस चीज़ को करने का, तो my target is to be a doctor, my target is to be a teacher, my target is to be a YouTuber. तो इस तरीके से हम लगा के बोल सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारे टारगेट को बताने का कुछ फ्रेजेस जिसको हम यूज़ करके अपने टारगेट को शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ, ठीक है। आप इसमें से कोई भी एक यूज़ करके अपने, अ, बनाइए introduction, ठीक है, बनाते रहिएगा और कमेंट सेक्शन में पूरा introduction देना है आप लोगों को, ठीक है। And next we have the closing sector. हमें क्लोज करना है अपने पूरे introduction को। कैसे क्लोज करेंगे? फिर से ग्रेटिट्यूड करेंगे, ठीक है। किसको ग्रेटिट्यूड करेंगे? जिसने आपके introduction को पूरा सुना, ठीक है। तो उसके लिए आप बोल सकते हैं thank you so much, thank you, thank you so much for being with me, मेरे साथ बने रहने के लिए, thank you so much for being with me. या फिर बोल सकते हैं listening to me, thank you so much for listening to me, मेरे को सुनने के लिए, thank you so much for giving attention, giving attention, इतना ध्यान देने के लिए आपका शुक्रिया, ठीक है। तो ये हो गया धन्यवाद करना लास्ट में। और उसके बाद बोल सकते हैं that's all, that's all about my introduction, मेरा introduction बस इतना ही है, that's all about my introduction, या फिर आप दैट्स ऑल की जगह पे दैट्स इट भी बोल सकते हैं। That's it, that's it about my introduction, मेरे introduction के बारे में बस इतना ही। Have a good day, last में आप विश करके छोड़ देते हो, हैव अ गुड डे या फिर हैव अ गुड लाइफ, आपका दिन शुभ हो, आपका दिन मंगलमय हो। इससे हम फिनिश कर देते हैं पूरे आपके introduction को, ठीक है। ये पूरा introduction हो गया। प्लीज़ जल्दी जल्दी से कमेंट सेक्शन में पूरा introduction लिख के दीजिए, ठीक है। I want to check it out there. Tell me about yourself. Interview का सबसे पहला सवाल यही होता है। क्या आपने कभी सोचा कि ये फुद्दू सा सवाल interview में क्यों पूछा जाता है? जब उनके पास सीवी या रिज्यूमे ऑलरेडी पड़ी हुई है, सब कुछ उनके बारे में मेंशन्ड है, तो ये फुद्दू सा सवाल क्यों करते हैं? This question is only asked for understanding your personality. इससे हम आपकी पर्सनैलिटी को जज करते हैं, right? We don't want to know about you, हम आपके बारे में जानना नहीं चाहते हैं, बस आपकी पर्सनैलिटी झलकती है, आपका कॉन्फिडेंस झलकता है आपके बोलने से, आपका कम्युनिकेशन पता चलता है कि कितना अच्छा कम्युनिकेशन कर पाते हैं आप, कितना नर्वस फील कर रहे हैं, कितना कॉन्फिडेंस फील कर पा रहे हैं आप, वो चीज़ें आपके बोलने से पता चलती है। और अगर आप interview में tell me about yourself का answer प्रिपेयर करके नहीं जाएंगे तो आपके साथ आ, अम, अम, ऐसे एक्सप्रेशंस नजर आएंगे, आपकी आई कॉन्टैक्ट ब्रेक होने लग जाएगी। Therefore you must prepare the answer of tell me about yourself. इसका ये answer ऐसे तैयार कर लो आप, राइट। आपके रिज्यूमे में, आपके सीवी में सब कुछ मेंशन्ड है आपके बारे में, फिर भी ये सवाल इसीलिए पूछा जाता है ताकि आपकी पर्सनैलिटी को जज किया जा सके, आपके लेवल ऑफ कम्युनिकेशन को समझा जा सके। तो प्लीज़ इसको इतने अच्छे तरीके से प्रिपेयर करिए ताकि आप रोबोटिक ना बोलें। कभी कभी क्या होता है कि हम लोग जितना कुछ रिज्यूमे में या फिर सीवी में मेंशन करते हैं सब कुछ रट के जाते हैं कि बोल दूंगा भाई, सब कुछ तैयार है मेरा, सब कुछ एकदम रोबोट जैसा बोलना शुरू करते हैं। वो इंटरव्यूअर देख के पागल होने लग जाता है कि यार ये क्या हो गया इसको, भाई भाई बस करो बस करो, ठीक है। So be a human being, I request all of you. एकदम ह्यूमन बीइंग में प्रॉपर इंटोनेशन के साथ, प्रॉपर अप्स एंड डाउन्स के साथ, प्रॉपर अच्छी प्रोनाउंसिएशन के साथ आप बोलिएगा, ठीक है। बोलना यही सब है, छोटी छोटी चीज़ें, बट उसको प्यार से बोलना है, एक अच्छे फ्लो में बोलना है, दैट्स इट। और फ्लो लाने के लिए इसका answer प्रिपेयर कर लेना पड़ेगा आपको अच्छी तरीके से, ठीक है। अगर मान लो कि आपने ऑलरेडी ही ग्रीटिंग कर दी है, ठीक है, ग्रीटिंग आपने हेलो या फिर गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कुछ ऐसा विश कर दिया अपने इंटरव्यूअर को एंटर करते ही, ठीक है। फिर उसके बाद आपको जब आप tell me about yourself पूछेंगे तो उसको रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है, don't need not to impress, no repeat it up, इसको रिपीट करने की जरूरत नहीं है, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। अगर आपने ऑलरेडी ग्रीटिंग कर दी है तो आप ग्रीट फिर से मत करेंगे, ठीक है। तो हमारा ग्रीटिंग मामला खत्म। उसके बाद ग्रेटिट्यूड आता है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे अब ग्रेटिट्यूड से। ग्रेटिट्यूड का मतलब पहले उनको धन्यवाद करो भाई कि आपने मुझे चांस दिया इस interview को, आ, interview के लिए, आपने इस interview में मुझे इन्वाइट किया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले आप थैंक यू करेंगे अपने इंटरव्यूअर को, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, first of all thank you, thank you sir, या फिर thank you ma'am, thank you sir for selecting me, selecting me for this interview, for this interview, ठीक है, मुझे इस interview के लिए सेलेक्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। या फिर आप बोल सकते हैं thank you, thank you sir for short listing me for this interview, इस interview के लिए शॉर्ट लिस्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद आप अपना नेम बताते हो, right, you tell your name. अगर आपका नाम ऑलरेडी मेंशनड है सीवी में, फिर आप कैसे बोलोगे? आपके इंटरव्यूअर ने ऑलरेडी आपका सीवी पढ़ लिया, आपका रिज्यूमे पढ़ लिया, तब वो आप, आपका नाम भी जान चुका होगा, ये बहुत श्योर सी बात है। फिर भी हम अपना नाम रिपीट करते हैं। अगर आपको अपना नाम रिपीट करना है तो आप एक फ्रेज लगाइएगा, एज you know. क्या बोलेंगे? एज you know, जैसा कि आपको पता है, एज you know that, जैसा कि आपको, जैसा कि आप जानते हैं कि my name is, my name is फलाना, ठीक है, अपना नाम लगा लीजिएगा जो भी आपका नाम है। As you know that my name is this, and then you have to mention your place, like I am from a small village called, uh, जो भी आपके विलेज का नाम है उसका नाम लगा दो, या फिर आपके लोकेशन का नाम है वो लगाइए। प्लेस आपको बताने मैंने बताया था कि I am from, या फिर I hail from, I belong to, ठीक है, I belong to, I belong to UP, ठीक है, I belong to UP. And then qualification, आपको बतानी है आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है, ठीक है, आपने क्या कर रखा है। Interview में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है क्वालिफिकेशन को हाईलाइट करना, आपकी पर्सनैलिटी को हाईलाइट करना, आपके एक्सपीरियंसेस और स्किल्स को हाईलाइट करना। उनको आपके नाम से, आपके प्लेस से कुछ लेना देना नहीं होता है, right. They want to know their your qualifications, your strength, your weakness, कि आपका स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, स्किल सेट क्या है, क्वालिफिकेशंस क्या है, एक्सपीरियंसेस क्या है, यही जानना चाहते हैं। तो इन तीनों चीज़ों को बहुत हाईलाइट करके बोलिएगा, that's it. और ये चीज़ें मैंने बता दी कि कैसे धन्यवाद करना है और कैसे आपको प्लेस बतानी है। Let me erase this. I used my hand to erase this. Wow. Okay, let's talk about the qualification. आप अपना qualification कैसे बताते हैं आपको पता ही है कि sir, uh, have, uh, I have completed, I've completed, मैं complete कर चुका हूँ, I've completed M Com या फिर B Com, M Tech, B Tech, whatever. तो आप बोलें I have completed B Tech, मैंने B Tech कर रखा है from उस यूनिवर्सिटी का नाम, जैसे मान लीजिए आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया तो I have completed B Tech from D U, Delhi University, तो ये हो गया। या फिर आप मान लीजिए किसी क्लास, किसी, अ, क्वालिफिकेशंस को परस्यू कर रहे हो तो I am pursuing, ठीक है, I am pursuing B Com last year, I am pursuing B Com last year from that university, जो भी यूनिवर्सिटी हो, ऐसे अपना क्वालिफिकेशन बताइए। उसके बाद आप बताइए अपनी पर्सनैलिटी को। It's really very important in, uh, interview, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है ये पता होनी चाहिए। पर्सनैलिटी क्या बताएंगे आप, आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा कि पर्सनैलिटी कैसे बताते हैं, तो आप बताएंगे I am अ या फिर एन लगाकर इनोवेटिव, क्रिएटिव, ठीक है, जो भी आप हैं, uh, I am very hard working, I am very enthusiastic, I love to work with you know team, मुझे टीम के साथ काम करने में बहुत अच्छा लगता है। व्हाट्सएवर आपने पॉजिटिव चीज़ें बताई है, ठीक है, I am very diligent, I am very confident personality, right, I can do everything, I am I am a good communicator, मैं बहुत अच्छा कम्युनिकेटर भी हूँ। तो इस तरीके से आप अपनी पर्सनैलिटी को बताइएगा। उसके बाद आप बताएंगे अपने एक्सपीरियंस को, right. Experience and skill set is wow, it's a really very important part, right. Experience and skill sets, आपके पास क्या स्किल्स है, क्या एक्सपीरियंस है। कोई एक्सपीरियंस नहीं तो बोलना I am sorry sir, I don't have an experience, I am a fresher, I am a fresher, मैं एक फ्रेशर हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो कैसे बताएंगे? अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप बोलेंगे I have, कितने साल का एक्सपीरियंस है, यहाँ पे टाइम लगा देना। जैसे मेरे पास दो साल का एक्सपीरियंस है, तीन साल का एक्सपीरियंस, चार साल का एक्सपीरियंस है, मैंने लगा दिया फाइव ईयर्स का। I five years experience, I five years experience in, किस चीज़ में एक्सपीरियंस है। जैसे मान लीजिए मेरा टीचिंग में एक्सपीरियंस है तो मैं I have five years experience in teaching, I have five years experience in teaching, ठीक है। मेरा पाँच साल का पढ़ाने में you know अनुभव है। अगर आपका मार्केटिंग में है तो मार्केटिंग लगा दो, अगर आपका किसी और फील्ड में आपके पास एक्सपीरियंस हो तो लगा दीजिए। I have five years experience in you know science teaching या teaching science, I have five years experience, two years experience in music, like teaching music, music पढ़ाने में मेरा एक्सपीरियंस है। जो भी एक्सपीरियंस आपके पास है यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। अगर मान लीजिए अभी currently you are also working somewhere, अगर आप कहीं पे काम कर रहे हो करंटली, तब भी उसको बताना चाहते हो एक्सपीरियंस, तो आप बता सकते हैं I work, I work at, उस कंपनी का नाम लगाएंगे। जैसे मान लीजिए अगर आप गूगल पे काम कर रहे हो, गूगल कंपनी में, तो आप बोलेंगे I work at Google, I work at Google, I work at Google. किस पोस्ट पे काम करते हैं? I work at Google as a manager, as a manager, I work at Google as a manager for, कितने साल से करते हो? फॉर थ्री इयर्स, मैं तीन साल से गूगल में मैनेजर के तौर पर काम करता हूँ, ये मेरा एक्सपीरियंस है। अब मैं इस जॉब को करने के लिए यहाँ पर आया हुआ हूँ, ठीक है। So I work at Google as a manager for three years, ठीक है। अगर आप काम किए थे पास्ट में तो आप बोलेंगे I worked at Google as a manager for three years, ठीक, मैंने काम किया था। अगर आप अभी भी काम कर रहे हो, ठीक है, वो कंटिन्यूस प्रोसेस दिखाना चाहते हो, तो यहाँ पर लगाइएगा I have been working, I have been working at Google as a manager for three years. तो आप I have been working भी बोल सकते हो या फिर I work at Google as a manager for three years, ऐसे भी हम अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं। Now it's time to share your skill set. अब स्किल्स कैसे शेयर करेंगे ये देखिए, how to share the skills. Skill share करनी है तो आप बोल सकते हैं I have expertise, I have expertise in communication skills. मेरे मान लीजिए कम्युनिकेशन में मेरा ये स्किल है, तो बोलेंगे I have expertise in communication skills, मेरा कम्युनिकेशन स्किल्स में एक्सपर्टीज़ है। या फिर आपने बोला कि I have expertise in technical technology, I have expertise in computer science, मेरा कंप्यूटर साइंस में you know skills है। तो जो भी चीज़ आपके पास स्किल्स है उसको शेयर कर दीजिए। Now it's time to share your introduction of interview. How to introduce yourself in presentations and speeches. Speech और प्रेजेंटेशंस में आप अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस कराएंगे, उसके लिए आपको ये स्टेप्स फॉलो करने पड़े। सबसे पहले आपको हुक बोलना होता है, फिर ग्रीटिंग करनी होती है, फिर ग्रेटिट्यूड करना होता है, फिर नेम बताना होता है, फिर टॉपिक करना होता है। बहुत ही ईजी फंडा है। Let's understand this in practical version. So first we have to create a hook. हमें एक हुक बनानी पड़ती है अपने टॉपिक से related. Suppose in case I am gonna make a hook, you are not speaking anything but you're communicating. You're not doing any activity with your body postures but you're communicating. ये हो गया मेरा हुक, राइट? मैंने हुक कर दिया। You're not speaking anything, but you're speaking a lot of things. You're not speaking anything, but you're sharing a lot of information. आप कुछ भी नहीं बोल रहे हो लेकिन बहुत कुछ information share कर रहे हो। ये मेरा हुक बन रहा है किसी टॉपिक का। अभी मैं उस टॉपिक को रिवील कर रहा हूँ, ठीक है? You're not speaking anything, but you're revealing a lot of information. You're not sharing anything willingly, but you're sharing a lot of information. Good morning, my respected teacher and my dear friends. First of all, I would like to say a huge thanks to my respected teacher for giving me this wonderful opportunity to present you. Well, my name is Jas. Today, I have a beautiful topic to disclose. That's nothing but the communication skill. I'm going to talk about communication skill. Anchoring यानी कि मंच संचालन, मंच को चलाना, इसका मतलब होता है स्टेज को हैंडल करना ड्यूरिंग अ प्रोग्राम। एक प्रोग्राम के दौरान आपको पूरा का पूरा स्टेज हैंडल करना पड़ता है एज एन एंकर। तो आपको पूरे प्रोग्राम को चलाना यानी you gonna be pillar of the program, आप प्रोग्राम के पिलर बनने वाले हो। और मैं एंकरिंग पर पूरी फुल लेंथ ट्रेनिंग वीडियो लेकर आने वाला हूँ बहुत ही जल्द। बट फिलहाल के लिए आज हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम एंकरिंग में apna introduction दे सकते हैं और अपनी ऑडियंस को अपने आप से कनेक्ट कर सकते हैं। So ladies and gentlemen, you can go through three steps. Number one, greeting. Number two, name. Number three, welcome. इन तीन स्टेप से गुजर कर जाइए, आपका introduction तगड़ा होने वाला है। बट इससे भी पहले, ग्रीटिंग से भी पहले आपको यहाँ पर कुछ तड़का ऐड करना पड़ता है। That tadka is nothing but that can be, that can be, you know, shayari, dialogues, mimicry, acting, dancing, singing, बहुत कुछ हो सकता है यहाँ पर जो भी तड़का आप यहाँ पे ऐड कर सके, राइट? एक तड़का ऐड करें, फिर तड़के के बाद तुरंत लेकर आएंगे ग्रीटिंग पर। And that greeting is not normal greeting now. ये वाली ग्रीटिंग नॉर्मल ग्रीटिंग नहीं होनी चाहिए, like good morning sir, good morning everyone, ऐसा वाला नहीं। ये ग्रीटिंग होगी कई सारी भाषाओं में, क्योंकि एक प्रोग्राम में बहुत सारे लोग इन्वॉल्व करते हैं, तो वहाँ पर बहुत सारे लोग होने वाले हैं और सबको अपने आप से कनेक्ट करने के लिए उनकी भाषा में बोलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। मान लीजिए कि आपका बहुत ही बड़ा you know function चल रहा हो और उस फंक्शन में हज़ारों लोग, दस हज़ार लोग, बारह हज़ार लोग इन्वॉल्व कर रहे हैं, तो दस बारह हज़ार में कम से कम दस बारह भाषा बोलने वाले तो हो ही सकते हैं। तो वहाँ पे आपको दस बारह भाषाओं में ग्रीट करने की कोशिश करनी है, जैसे कि हेलो, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्र, राइट। उसके बाद आप कोनिचिवा, ओला, नी हाओ, बोनजूर ऐसे करके आप अलग अलग भाषाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने ऐसे कर लेना है। उसके बाद आपको अपना नेम बताना है। That name should not be also ordinary, ये भी ऑर्डिनरी नहीं होना चाहिए, it should be extraordinary, थोड़ा म्यूजिकल होना चाहिए। जैसे कि हेलो, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्र, this is your host and दोस्त जैस। तो इस तरीके से आप अपना introduction देंगे। उसके बाद आप वेलकम करेंगे ऑडियंस का, जैसे कि first of all I would like to welcome all of you in this grand function organised by study with Jas, the school of skills. तो इस तरीके से आप अपने ऑडियंस का वेलकम करेंगे, ठीक है। Let me show you a practical version of it. इसका एक मैं प्रैक्टिकल वर्जन करके दिखाता हूँ। Let's do it. Hmm hmm life is lovable, प्यार नहीं सेलेबल, दिल मेरा अवेलेबल तेरे लिए आ गया, आ गया, दिल चुराने मैं आ गया, दिल चुराने मैं आ गया। हेलो, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्र, तमे केम छो, की हाल चाल। This is your host and dost Jas, and today I welcome all of you in this grand function organized by Study with Jas. Ladies and gentlemen, today you are gonna enjoy dancing, singing, acting, drama, and many more. So this is going to be very entertaining for all of you. Please cheer up with me. Are you excited? तो कुछ इस तरीके से आप उसमें introduction देंगे। पूरा पावरफुल होना चाहिए, right? It should be powerful. You can also start with shayari, you can also start with dialogues, you can also start with, uh, you know, mimicry. आप मिमिक्री से भी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे मैं मिमिक्री कर लेता हूँ, थोड़ी बहुत लोग अप्रिशिएट भी कर लेते हैं हल्की फुल्की, लाइक <clears throat> अंजलि, ए अंजलि, तुम मुझे भूल जाओ, नो, नो, मैं तुम्हें भूल जाऊँ ये हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूंगा, ए अंजलि। आओ। तो थोड़ा सा शक्ति कपूर का टच आ गया इसमें। तो इस तरीके से आप कुछ फनी एक्टिविटीज़ करके आप भी स्टार्ट कर सकते हो, जिससे आपको कॉन्फिडेंस महसूस होना चाहिए, राइट। एक एंकर क्यों डांस करता है, एक एंकर क्यों शायरी बोलता है, एक एंकर क्यों सिंगिंग करता है, ताकि वो खुद ही कॉन्फिडेंस फील कर सके, राइट। वो जो भी ऑडियंस बैठी हो उनमें खुद को कॉन्फिडेंस दिखा सके, राइट। वो खुद को कॉन्फिडेंट बता सके, yes I am very confident ladies and gentleman, I am gonna rock on this on the stage and I am gonna just run this program. आज मैं इस प्रोग्राम को चलाने वाला हूँ। तो आपको एज एन एंकर बहुत ही पावर मेंटेन करके रखनी है। Thank you very much, let's go ahead. आज सिनेमा में आप जितने भी बड़े एक्टर और एक्ट्रेसेस को देखते हो, वो सबके सब इसी प्रोसेस से होकर गुजरते हैं। That's called audition. उनको कभी ना कभी ऑडिशन देना ही पड़ा था, चाहे वो श्रद्धा कपूर हुई, चाहे वो आलिया भट्ट हुई, चाहे वो करण जौहर हो गए, चाहे वो, अ, ऋतिक रोशन जी हैं, चाहे वो अमिताभ बच्चन जी हैं। सभी लोगों ने अपना ऑडिशन दिया है, तभी वो जाकर सेलेक्ट हुए हैं। और वो लोग ऑडिशन कैसे दिए कि वो सेलेक्ट हो गए?
तो उन्होंने ये बात को फॉलो किया होगा, या राइट। और अगर आप लोग भी ऑडिशन में सेलेक्ट होना चाहते हो, चाहते हो कि कास्टिंग डायरेक्टर पागल हो जाए आपको सेलेक्ट करने के लिए, तो आपको ये प्रोसेस से गुजर कर जाना पड़ेगा, इसको मास्टर करना पड़ेगा। Let me tell you how to introduce yourself in an audition. एक ऑडिशन के लिए आप कैसे इंट्रोड्यूस कर सकते हो खुद को। देखिए, सबसे पहला प्रोसेस होता है ग्रीटिंग का। आप किसी भी भाषा में ग्रीटिंग कर सकते हो, लाइक नमस्ते, राधे राधे, जय श्री राम, अस्सलाम वालेकुम, किसी भी भाषा में ग्रीटिंग कर सकते हो। ग्रीटिंग के बाद तुरंत आपको अपना नाम बताना है, माय नेम इज़ करके। ज़्यादा इसमें ओवर स्मार्ट नहीं बनना कि यस माई सेल्फ, नो, आपको बस बोलना है माय नेम इज़। जैसे hello, my name is Jas, I am 21 year old, ठीक है, मैं 21 ईयर का हूँ, I am 21, तो मैं 21 हूँ, ठीक है। अपनी एज बताएंगे। सबसे पहले आप ग्रीटिंग और नेम तो आप जानते ही हो बताने के लिए, फिर उसके बाद एज बतानी है। एज बताने के लिए बोल सकते हो I am, जितना भी आपकी एज है, ईयर ओल्ड, या फिर आप ओल्ड ना लगाएंगे तब भी चल जाएगा, ईयर्स भी ना लगाएंगे तब भी चल जाएगा। जैसे I am 21, I am 21, I am 21, I am 22, तो इस तरीके से मैं 22 का हूँ, 23 का हूँ, इस तरीके से बता सकते हैं। उसके बाद आप बताते हैं अपनी height, what is your height. जैसे अगर आपकी हाइट है 5.5 इंच, 5.6 इंचेस, तो आप बोल सकते हैं कि my height is, my height, sorry, my height is, my height is, ठीक है, 5.5 फीट, ठीक है, मेरी हाइट कितनी है, 5.5 फीट है। या फिर मतलब आप बोल सकते हैं कि I am 5.5 feet tall, ठीक है, मैं 5.5 फीट टॉल हूँ, इसका मतलब मेरी ये हाइट है। उसके बाद आप बताते हो अपने प्रोफाइल को। प्रोफाइल का मतलब होता है आपका बॉडी कैसा है, बॉडी किस तरीके से, फिजिकली आप कैसे दिखते हो। इसके लिए आपको ऑडिशन में कुछ इस तरीके से करना पड़ता है। सबसे पहले आपको कैमरे में देखना पड़ता है, उसके बाद आपको ऐसे टर्न होना है, कैमरे में देखना है, स्माइल करते हुए, राइट, जैसे आपने किया, here are my profiles, ठीक है, इस तरीके से आपको कर लेना, that's it. दो बारी करेंगे, एक बारी इस साइड से ये व्यू दिखाएंगे, ठीक है, ऐसे घूमे, फिर इधर दिखाए, एक बारी आप इस साइड के घूम जाओगे और ये व्यू दिखा दोगे। आपको बोलना है हेयर आर माई प्रोफाइल्स या फिर दीज आर माई प्रोफाइल्स, ठीक है, ये है मेरी प्रोफाइल्स। आप क्या बोलेंगे, these, these are my profile, ये रही मेरी प्रोफाइल्स, ठीक है, दीज आर माई प्रोफाइल्स. उसके बाद आपको टर्न होना है, या फिर आप दीज आर के जगह पे आप बोल सकते हैं here are my profiles, here are my profile, ठीक है, हेयर माई प्रोफाइल्स. उसके बाद आपको बोलना है लैंग्वेजेस, आप कौन कौन से लैंग्वेजेस बोलते हो, how many language do you speak. जैसे आपने बोला गुड मॉर्निंग या फिर hello, this is Jas, I am 21 year old, my height is 5.5 feet, I am like here are my profiles. उसके बाद मुड़ जाओ, टर्न हो जाओ। उसके बाद I speak 3 different languages, Hindi, English and Spanish. उसके बाद आप अपने एक्सपीरियंस में आ जाओगे। Do you have an experience in acting, do you have an experience in singing, क्या आपके पास कोई एक्सपीरियंस इसमें रह चुका है, तो अगर है तो बता दीजिए। I have 2 years experience in as a dramatist in N S D, ठीक है, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में मेरा दो साल का एक्सपीरियंस है। तो इस तरीके से आपने अपने एक्सपीरियंस शेयर कर दिए, ठीक। और उसके बाद आप फाइनली अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करते हो, right, you share your contact so that कि कोई भी कास्टिंग डायरेक्टर आपको कॉल कर सके और आपको इनवाइट कर सके अपने वहाँ पर ऑडिशन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर आप देते हो, ठीक। अगर जितने भी लोग आप में से एक्टर या फिर एक्ट्रेसेस बनना चाहते हो, ऑडिशन देना चाहते हो और चाहते हैं कि मेरा ऑडिशन बहुत अच्छा तरीके से हो जाए और मेरे से ट्रेनिंग लेना चाहते हैं ऑडिशन के लिए स्पेशली, तो व्हाट्सअप नंबर पे हमारे व्हाट्सअप करिएगा अपने नाम के साथ और अपने काम के साथ कि सर हमें ये करना है। I will be training you there with workshop on Zoom application. तो जूम पे पूरा अच्छे तरीके से मैं आपका वर्कशॉप ले लूँगा और इसके लिए ट्रेन कर दूंगा, ठीक है। तो इसको आप बढ़िया से कर लीजिए सारा कुछ, ठीक है। आप पहले ग्रीट करिए, नेम बताइए, एज बताइए, हाइट बताइए, प्रोफाइल बताइए, लैंग्वेज बताइए, एक्सपीरियंस बताइए और कॉन्टैक्ट नंबर बताइए। ये हो गया हमारा ऑडिशन वाला introduction, ठीक है। Wish you all the best for your upcoming future plans. Thank you very much for watching this video till here. God bless you.